हेलो फ्रेंड्स, तो आप सभी का स्वागत है हमारे यूट्यूब चैनल explainer dev पर। तो आज हम एक्सप्लेन करने वाले हैं leveling up in a fantasy world का एपिसोड नंबर 12। तो अगर आपने अभी तक इसका लास्ट एपिसोड नहीं देखा है तो आप उसे हमारे चैनल पर जाकर देख सकते हैं, जिसे मैंने थोड़ी देर पहले ही अपलोड किया है। तो चलिए बिना किसी देरी के इस वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो जैसा कि लास्ट एपिसोड में हमने देखा, क्वीन और डुआन लोंग में फाइट होने लगती है, जहां वो एक दूसरे पर भारी पड़ रहे होते हैं और तभी वो एक दूसरे पर पंच से अटैक करते हैं, जिसके इम्पैक्ट से वहां पर एक एनर्जी ब्लास्ट होता है। तो इस एपिसोड की शुरुआत में हम देखते हैं कि इस अटैक से वो दोनों पीछे हो जाते हैं। तभी जियाओ सेन मास्टर चू लिउतान से कहता है, मास्टर मुझे याद आ गया, ये डेसिपल के ब्लड की कोई भी ग्रेड नहीं है, लेकिन इसकी बोन हेवन के टॉप ग्रेड की है। तो मास्टर चू लिउतान बोलते हैं, इसलिए मुझे ऐसा लगता है ये काफ़ी ज़्यादा टैलेंटेड है। तभी बेन बोलता है, मुझे अजीब सा फील क्यों हो रहा है, मुझे ऐसा लगता है जैसे मैं इस लड़के को जानती हूँ। और फिर डुआन लोंग क्वीन से बोलता है, मैंने एक्सेप्ट नहीं किया था कि तुम क्यूआई पल्स रिलम के सेकंड लेवल पर होगे, लेकिन ये मुझे हराने के लिए काफ़ी नहीं है। तो क्वीन एक मिनट के लिए डुआन लोंग को रुकने को बोलता है। तो ये सुनकर डुआन लोंग बोलता है, क्या हुआ, क्या तुम अपनी हार मानने को रेडी हो? तो क्वीन बोलता है, बिल्कुल नहीं, तुम्हारी कल्टीवेशन मुझसे ज़्यादा है, तो तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हें मुझे एक ब्रेक देना चाहिए? फिर डुआन लोंग हाँ बोल देता है। तो क्वीन एक जगह पर बैठ जाता है और सिस्टम को बुलाता है। तो सिस्टम आते ही क्वीन को एक अपग्रेड एलिक्सर का यूज करने को बोलती है। तो क्वीन कहता है कि जब तक मैं तुमसे ना पूछूं तुम्हें कुछ भी नहीं बोलना है। और फिर वो अपग्रेड एलिक्सर लेने का ट्राई करता है, लेकिन उसके पॉइंट कम होते हैं तो वो उसे नहीं ले पाता। तो क्वीन ये देखकर बोलता है कि इस चीज़ की प्राइस हंड्रेड पॉइंट है, तुम डायरेक्ट पॉइंट क्यों नहीं ले लेती? तभी सिस्टम बोलती है, अगर तुम एलिक्सर का यूज़ नहीं करते हो तो तुम्हारे अपोनेंट को हराने के चांस वन परसेंट से भी कम है। तभी क्वीन बोलता है, तुम्हें पता है मुझे इसे बाई करना ही पड़ेगा। और फिर वो जीव के पास जाते हुए बोलता है, जीव मुझे अभी छोटी सी प्रॉब्लम है, मैं चाहता हूँ तुम मुझे इनकरेज करो। तो जीव बोलती है, मिस्टर क्वीन आप कर सकते हो। तभी क्वीन कहता है, ऐसे नहीं, तुम ऐसा करो जिससे बाकी के लोगों को जेलेसी हो। ये सुनकर जीव क्वीन को हक कर लेती है। इसे देखकर वहाँ खड़ा मूसान बोलता है, इसे तो इतनी ब्यूटीफुल लड़की का फेवर मिल रहा है, और कहता है, मुझे भी एक ब्यूटीफुल गर्ल को हक करना है। तभी सिस्टम उसे डेसिपल्स की वर्शिप के लिए कांग्रेट्स करती है। तो फिर क्वीन अपग्रेड एलिक्सर बाय कर लेता है और फिर उसका यूज करने लगता है, जिसके कारण क्वीन की पावर बढ़ने लगती है और वहां पर एक ऑरा ब्लास्ट होता है। तो इसे देखकर डॉन लोंग कहता है, इसकी ब्रीथ अचानक से स्ट्रॉन्ग कैसे हो गई, क्या इसने कोई सीक्रेट मेथड यूज किया है? तभी क्वीन बोलता है, ये सिर्फ वार्म अप था, अब मैं सीरियस हूँ। तो डॉन लोंग कहता है, चलो तुम्हारी स्ट्रेंथ का टेस्ट करते हैं, और क्वीन की ओर अटैक करने जाता है, पर क्वीन उस पर भारी पड़ने लगता है। तभी डुआन लोंग सोचता है, ये लड़का एक्चुअल में फोर्थ लेवल को ब्रोक कर चुका है, तो ये काफ़ी फास्ट इंप्रूव कर रहा है, अगर ये मेरे लिए काम नहीं करता है तो ये फ्यूचर में ज़रूर मेरे लिए बहुत बड़ी प्रॉब्लम बन सकता है। और फिर क्वीन की तरफ वाइल्ड विंड अटैक करने को रेडी हो जाता है।
इसे देखकर बेन बोलती है, ये अटैक तो बहुत ज़्यादा पावरफुल है, एक बार जब ये किसी को हिट करता है तो वो या तो मर जाता है या फिर डिसेबल हो जाता है। और फिर वो बोलती है कि सीनियर डुआनलोंग ऐसा कैसे कर सकते हैं। तभी डुआनलोंग क्वीन की तरफ वो अटैक कर देता है, जिससे एक ईगल क्वीन की तरफ बढ़ने लगता है, जिसे क्वीन अपनी ड्रैगन स्वार्ड निकालते हुए उसे रोकने लगता है और फिर उसे डिस्ट्रॉय कर देता है। लेकिन उससे वहां पर और भी ईगल बन जाते हैं। तभी डुआनलोंग उन सब ईगल से क्वीन पर अटैक कर देता है, जिससे वहां पर बहुत सारे ब्लास्ट होने लगते हैं और वहां पर सभी जगह स्मोक हो जाती है। लेकिन फिर हम देखते हैं कि क्वीन अपने आप को उस अटैक से बचा लिया होता है और फिर डुआनलोंग पर अपने ब्लडी मैजिक ब्लेड के सेकंड डीमन किलिंग ब्लेड से अटैक कर देता है, जिसे डुआन रोकने का ट्राई करने लगता है, लेकिन उसे रोक नहीं पाता और उस अटैक के कारण इंजर्ड होकर पीछे गिर जाता है। फिर तभी क्वीन बोलता है सॉरी इसके लिए मैं ऐसा नहीं करना चाहता था। तो ये देखकर मूसान बोलता है इसने तो रियल में सीनियर डुआन लोंग को हरा दिया। तो ये देखकर सभी लोग बोलने लगते हैं पर इसका लेवल तो सीनियर डुआन लोंग से कम था, क्या ये रियल में उनके बराबर है? तभी सिस्टम क्वीन को फिर से डेसिपल्स की वर्शिप के लिए कांग्रेस करती है और बोलती है तुमने टास्क कंप्लीट कर लिया, तुम अभी जियानु सेक्ट के कोर डेसिपल बन गए हो, और उसे 15 ड्रैगन क्रिस्टल दे देती है। लेकिन तभी मोतियान उस पर अटैक कर देती है, जिसे क्वीन अपनी स्वार्ड से रोकने का ट्राई करता है और फिर पीछे हो जाता है। फिर मोतियान आगे आते हुए बोलती है तुम्हारी हिम्मत कैसे हुई यहाँ पर लोगों को हर्ट करने की। तब जू क्वीन के पास जाकर पूछती है क्या तुम ठीक हो? वहीं दूसरी तरफ डुआनलोंग मोतियान से बोलता है मास्टर इसने मेरा हाथ तोड़ दिया है। फिर हम मोतियान को एक एबिल स्माइल करते हुए देखते हैं और इसी के साथ ये एपिसोड यहीं खत्म होता है। तो आशा है कि आपको मेरी एक्सप्लेनेशन पसंद आई होगी। अगर वीडियो अच्छी लगी तो वीडियो को लाइक करें, comment करें और अपने फ्रेंड्स के साथ शेयर करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें ताकि जैसे ही इस सीरीज का नेक्स्ट पार्ट आता है तो आपको सबसे पहले नोटिफिकेशन मिले। तो तब तक के लिए टाटा बाय बाय।